तो चलो बच्चों इस वाले प्रॉब्लम को देखो। इसमें बेसिकली क्या कहते हैं कि अगर अर्थ के रोटेशन को काउंट करते हो, let us consider the effect bulging of earth and its rotation count, मतलब मैं रोटेशन काउंट कर रहा हूँ, ओमेगा काउंट कर रहा हूँ, तो दो ऑप्शन ए और बी और दो ऑप्शन है ये। तो the point outside the earth where the value of g equal to at equator. तो सबसे पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि अर्थ अगर रोटेट करती है तो ये अपनी अर्थ है, अर्थ को मैं ऐसे बना देता हूँ, तो ये अर्थ है। तो अगर अर्थ रोटेट करती है तो तुम यहाँ से देखोगे, हम्म, अर्थ अगर रोटेट करती है तो लैटिट्यूड ये जो होता है ये इक्वेटर होता है, और इक्वेटर से सेंटर से मिलाने वाली जो एंगल होती है ये लैम्डा एटीट्यूड होता है, और ये ओमेगा से अपनी एक्सिस पर रोटेट कर रही है। तो ये जो जी डैश रोटेशन की वजह से होता है, G minus R omega square cos square lambda होता है, और lambda is equal to zero at equator. तो इक्वेटर पर लैम्डा की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो जी एट इक्वेटर जो होता है वो G minus R omega square आ जाता है, ठीक है। अब रोटेशन की वजह से इक्वेटर पे वैल्यू क्या हुई, due to rotation, due to rotation value of g, value of g decreases. तो रोटेशन की वजह से जी की वैल्यू क्या हुई, जी की, और जी क्या है, सरफेस पे है, तो जी 9.8 सरफेस पे, मतलब अर्थ अगर ओमेगा बढ़ा रहे हो तो जी की वैल्यू इक्वेटर पे क्या हो रही है भाई, कम हो रही है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा पॉसिबल है कि अगर मैं अर्थ, अर्थ के ऊपर अगर इक्वेटर से ऊपर जाता हूँ, ये इक्वेटर है इसके ऊपर जाओ तो जी की वैल्यू तो ऐसे ही कम होती है यार। तो यहाँ पर ए पॉइंट पर आ गए हो तो जी की वैल्यू तो ऐसे ही कम होती है इक्वेटर पे। तो अगर ये इक्वेटोरियल प्लेन है, ये इक्वेटर है, और यहाँ तुम जाते तो जी की वैल्यू कम होता। ऐसा पॉसिबल है कि ये जो है एच हाइट की वजह से जो जी की वैल्यू कम हुई है वो एग्जैक्ट रोटेशन की जो वैल्यू जी है उसके बराबर हो जाए। तो एक चांस तो बन जाता है कहीं ना कहीं कि वह outside the earth value of g equal to equator. तो ये जो है वो ऑप्शन सही है, फर्स्ट ऑप्शन सही है, ए इज करेक्ट। और बी, बी क्या है, there are point outside the earth where value of g equal to value at the pole. अब देखो, आ, तुम देखोगे कि पोल, सबसे पहले पोल की बात करो तो अगर पोल की बात करते हो तो ये, ये पोल है, तो पोल पे अर्थ के रोटेशन, हाँ पोल जब, जब हम ये, ये जो है हम पोल की बात करते हैं तो ये जो है ये क्या है, पोल है भाई। तो पोल है तो इस पे जो लैम्डा है वो 90 है, ये इक्वेटर था, ये क्या था? इक्वेटर था। और जब इक्वेटर था तो ये जो एंगल है, दिस एंगल इज बेसिकली 90। तो अगर 90 है तो ये जो है, अब जी डैश की वैल्यू रोटेशन की वजह से जी क्या होता है भाई, तो जी डैश की वैल्यू होती है रोटेशन की वजह से G minus R omega square cos square lambda, और कॉस 90 रखोगे तो जी एट पोल जो आ जाएगा वो जी एट सरफेस के इक्वल आ जाएगा। अब ये, ये तो तभी भी था ना जब अर्थ रोटेट नहीं कर रही थी, तो जी की वैल्यू कितनी थी, G M over R square, ठीक है, दैट इज 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर अप्रॉक्सीमेटली। ये जब ओमेगा जीरो था तभी भी तो इतना था, मतलब अर्थ के रोटेशन से पोल पर कोई नहीं फर्क पड़ रहा है। तो जब अर्थ के रोटेशन से पोल पे कोई नहीं फर्क पड़ रहा तो अगर ऊपर जाते हो, पोल से ऊपर जाते हो, तो जी की वैल्यू ऑटोमेटिकली डिक्रीज होगी, मतलब 9.8 से कम होगी यार। तो 9.8 से कम होगी तो कहता है कि there are point outside the earth where value of G equal to value at the pole. बिल्कुल गलत बात है कि there are point outside the earth where value of G equal to G. अब जब आउटसाइड जाओगे तो जी की वैल्यू कम होगी पोल से 9.8 से, तो इक्वल कैसे हो गया? तो इसका मतलब ये हुआ कि फाइनल कंक्लूजन ये हुआ कि ये वाली जो स्टेटमेंट है बी वाली वो गलत है, गलत स्टेटमेंट है और ये सही है। मतलब इसमें लाके A is the correct and B is wrong, मतलब बी ऑप्शन इसका सही हो जाता है।